हम है सरकारी मास्टर सब लोग हमको गर आता है कि भाई इपढ़ाता नहीं तो हम क्यों नहीं पढ़ाते हैं ए बात पर कोई नहीं गर करता है हमारा जो प्रॉल्लम है हमारा जो जिस करन से हम नहीं पढ़ाता है इस पर कोई फोकस नहीं करता है खाली कहता है कि रही हरां खोर है इस हाली पॉईसा उठाता है और काम धन्ना में पहुत हैं जाए प्रविचंपारण में अपराधियों में पुलीस का खौफ साफ देख सकते हैं कि यह ले देखे चीट उट करके हम पास हुए थे विहार में तो खुब चीट चलता है तो हम रोग चीट का फैदा उठाया हम पास हो आई मास्टरी जम नहीं था उसके पहले हम भाइसी चराते थे बकरी चराते थे गाएवे पुसले उसले थे और बताइए हम तो शुरुवे के हैं चरवा हां हम तो कोई काम धंदा चराने वाला किये पढ़ाई से था हमना कोनों मतलब था नहीं को चीट उट करके पास दिये थ अब निकला तो जो मुखियाईन थी तो मुखियाईन ने कहा कि आप दो लाख रोपया दिजिएगा हम को जुमका दिजिएगा तो हम आपका चकिया से अदिते कुमार के साथ ब्यो रिपोर्ट एबी एबिये सामागा गया हम आपको सिक्षक पढ़ा दिए हम खेत गिरभी दूलाख रोपया दिए हम अपना महरारू के जुमका हम मुखियाईन को जब पिनाए तो अब जाके हम पो इस मुख्याई का नोखरी मिला तो अब हमको तो अंदर में कुछ वाता है नहीं है खोखला है अध्यान वान तो है नहीं अग घूस देके हमरा बहाली हुआ है तो पताये हम कोई से परहेंगे जब हमको कुधा नहीं आता है थुड़ा य अंग्रेजी में तो अथना भूझ वे नहीं करता है तो यह हम में परहने कड़ी हम ला दो सरकार हम लोगों सबता है अब बताएए वो सब काम में फोस जाएंगे तो हम को पढ़ाएंगे आपको इसे पढ़ाएंगे सोचिए इस बात पर आप लोग सोचिए हम लोग का दुख तकलीफ खाली गरिया यह मज की नहीं पढ़ाते हैं तकलीफ समझ यह उपर से तना राष्ण पानी आता है इस कुल ट्रेस का पैसा अटरापटर पैसा आता है उसमें से भी हम लोग चाहते हैं कि भाई दन खात तिसे हजार चालीस हजार है हिलाल तक है नहीं से कुछ घापला करके हम लोग ले ले तो घापला करने में भी तो योटरिंग करेगा तो आप लोग सीटी बढ़ाईएक ताली मारूइगा अब क्या करें नौकरी के चकर में वहीं हमीं ब्रेटरिंग कौर रहा था से जाके हम वहीं जीटी मार दिएए ताली बजा दिए तो एतना मार 안 लोग के मत कुछ और कुछ तो अंडर्यंड जगा पर धारू पिलेगे लेकिन हमको दारू पिलाना पुरू. की निर्वा को अब ओपर से मास्टर । हम लोग ठीक दिये हैं तो यहीं साव पुछ समस्य आए कुछ प्रॉलम है जिसके वज़ा से हम लोग नहीं पडहते हैं तो खाली गरी आये मत इस बात पर भी गौर किजे कि भाई क्या मजबूरी हम लोग का है और क्यूं नहीं परहते हैं खाली गरी आने से काम नहीं चलेगा हम लोग को समस्या समझ ये मजबूरी समझ ये सरकारी नोक्री है यहाँ पर हम लोग बॉइट के पईसा नहीं लेंगे तो सरकारी नोक्री करने से का फायदा यही सब कुछ समस्या है इस पर गौर किजिए गाली देने से थोगा हमारा प्रोलम समझ यह तो अब यही करण है कि हम लोग नहीं परहाते हैं उमीद है कि आप लोग बात समझी गए होंगे कि भाई हम क्यों नहीं परहा रहे हैं यह हम लोग को पूरा यकीन है कि आप हमारा दुख तकलिफ समझ गया होंगे